जो राह चुनी तूने उसी राह पे राही चलते जा। सीमा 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 सहने की भी है कोई सीमा। तोता मैना की कहानी तो पुरानी पुरानी हो गई। चल चल रे काठमांडू मिलेंगे वहां शंभू। चल चल रे काठमांडू मिले। चल सपनों के शहर में तुझे ले जाता हूँ, तेरी राहों में सितारे।
दोस्तों, ये सारे गाने किशोर दा और रवीन्द्र जैन की जोड़ी के द्वारा तैयार किए गए थे। जिस वक्त किशोर दा की गायकी का डंका हर ओर बज रहा था और हर प्रोड्यूसर डायरेक्टर उन्हें अपनी फिल्मों में साइन कर लेना चाहता था, उस वक्त किशोर दा ने अपनी फीस तो बढ़ा ही दिया था, लेकिन उसके बाद भी कई लोगों को उनके पीछे महीनों चक्कर काटने पड़ते थे। उसी तरह के कुछ चक्कर में फंस गए थे संगीतकार रवीन्द्र जैन जी। हालांकि रवीन्द्र जैन जी बहुत ही अच्छे इंसान थे, लेकिन चूंकि उस वक्त वो इंडस्ट्री में बिल्कुल नए थे, शायद इसलिए वो किशोर दा से उतना वाकिफ नहीं थे। कौन सी फिल्म का वो गाना था और क्या था वो पूरा किस्सा, आज के इस वीडियो में इसी टॉपिक पर बातें होंगी कि आखिर क्यों रविंद्र जी को किशोर दा के महीनों चक्कर काटने पड़े। नमस्कार, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त santosh और आप देख रहे हैं MovieMusicme. तो देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज का ये इंटरेस्टिंग वीडियो। bollywood में रवीन्द्र जैन एक फेमस म्यूजिक डायरेक्टर थे और हर कोई उन्हें बड़े सम्मान की निगाह से देखता था। रवीन्द्र जैन की फिल्मी शुरुआत 1973 में फिल्म सौदागर से हुई थी और किशोर दा ने इस फिल्म में भी एक गाना गाया था। गीत के बोल थे, हर हंसी चीज का मैं तलबगार हूं।
हर हसी चीज का मैं तलबगार हूँ, रस का फूलों का गीतों का।
लेकिन इस गाने के बाद भी रवीन्द्र जैन से किशोर दा की कोई खास ट्यूनिंग नहीं बनी थी। इतने बड़े फेमस म्यूजिक डायरेक्टर को भी अपने शुरुआती कैरियर में अपनी फिल्म के एक गाने के लिए बहुत ज्यादा भाग दौड़ करनी पड़ी थी। आखिर रवीन्द्र जैन को किशोर दा ने क्यों दौड़ाया था, क्या थी उसके पीछे की पूरी कहानी? ये एक बड़ी ही दिलचस्प कहानी है। ये बात उन दिनों की है जब रवीन्द्र जैन जी bollywood में बिल्कुल नए थे और अपने पैर जमाने के लिए स्टूडियोज के रोज चक्कर लगा रहे थे, प्रोड्यूसर डायरेक्टर से मिल रहे थे। अपने खास दोस्त संजीव कुमार जी की मदद से उनकी मुलाकात मशहूर प्रोड्यूसर NN Sippi जी से हुई सिप्पी जी को रवीन्द्र जैन जी का संगीत बहुत पसंद आया और उन्होंने साल 1974 में बन रही अपनी फिल्म Chor Machaye shor में उन्हें बतौर म्यूजिक डायरेक्टर साइन कर लिया। इस फिल्म में Shashi Kapoor, Mumtaz, मदनपुरी, डैनी ने काम किया था। इस फिल्म के लिए रवीन्द्र जैन जी ने बेहद कर्णप्रिय संगीत तैयार किया था। इसी फिल्म का एक बहुत ही मशहूर गीत जिसे रवीन्द्र जैन जी ने ही लिखा था और उन्होंने उसका संगीत भी तैयार कर लिया था, लेकिन वो गीत रिकॉर्ड नहीं हो पा रहा था। उसकी वजह ये थी कि उस गीत को गाने के लिए सिप्पी साहब और रवीन्द्र जैन जी ने जिस सिंगर को चुना था वो मनमौजी और अलबेला था। इस बात को फिल्म इंडस्ट्री में सभी मानते और जानते थे कि वो महान सिंगर किशोर कुमार जी थे। रवीन्द्र जैन जी चाहते थे कि वो गाना अगर किशोर दा गा दें तो गाने का सुपरहिट होना तय है, लेकिन उस वक्त किशोर दा गायकी के बेताज बादशाह थे और उनके गाए गाने सुपरहिट की गारंटी भी थे। इसीलिए किशोर दा आसानी से किसी के हाथ नहीं आते थे और ना ही किसी नए संगीतकार के साथ गाना गाते थे। रवीन्द्र जैन जी उस वक्त बिल्कुल नए संगीतकार थे और हिंदी सिनेमा में अपने हुनर से पैर जमाने की कोशिश कर रहे थे। किशोर दा उस समय नए संगीतकारों से जल्दी मिलते भी नहीं थे, इसीलिए रवीन्द्र जैन जी के सामने ये विकट समस्या खड़ी हो गई थी कि वो अपना गीत किशोर दा तक कैसे भेजें। बहुत समय के बाद पता चला कि उन्हीं के एक साजिंदे की किशोर दा के साथ कुछ पहचान थी, तो उन्हीं के माध्यम से उस गीत की रफली और दमी रिकॉर्डिंग किशोर दा के पास भेज दिया। लेकिन सिर्फ गाना भेजने से तो कुछ होने वाला था नहीं। कई महीने बीतने के बाद भी किशोर दा ने वो गीत सुना ही नहीं। रिकॉर्ड होना तो बड़ी दूर की बात थी। रवीन्द्र जैन जी बहुत दिनों तक किशोर दा के पीछे दौड़ते रहे, लेकिन बात नहीं बन पाई। इससे रवीन्द्र जैन जी और NN Sippi दोनों बहुत दुखी थे। एक बात किशोर दा के बारे में बड़ी ही फेमस थी कि अगर किसी को किशोर दा से गाने गवाने हैं तो उसका एसेट और कैसेट दोनों किशोर दा को पसंद आने चाहिए, तभी बात बन सकती थी, वरना नहीं। अगर कोई संगीतकार दोनों शर्तें पूरी करता था तो किशोर दा आसानी से अवेलेबल हो जाते थे। लेकिन ये बात रवीन्द्र जैन और NN Sippi को बड़ी देर से पता चली।
उसके बाद उन्होंने बिना देर किए एसेट और कैसेट दोनों किशोर दा के पास पहुंचा दिए। फिर क्या था, अगले ही दिन सुबह सुबह रवीन्द्र जैन जी के पास किशोर दा का फ़ोन आ गया कि मैं आज गाने की रिकॉर्डिंग के लिए स्टूडियो आ रहा हूं, आप अपने गाने को आज ठीक से अरेंज कर लीजिए। रवीन्द्र जैन और सिप्पी साहब की खुशी का ठिकाना नहीं था। रवीन्द्र जैन तुरंत अपने म्यूजिशियंस के साथ स्टूडियो पहुंच गए। चारों ओर अफरा तफरी का आलम था कि आज किशोर दा आने वाले हैं। किशोर दा भी टाइम से पहले ही स्टूडियो पहुंचकर उस गाने की कैसेट को ध्यान से सुन रहे थे। उस दिन उनकी किसी और गाने की रिकॉर्डिंग उषा खन्ना जी के साथ होनी थी, लेकिन उसे उन्होंने कैंसल कर दिया था। रवीन्द्र जैन का लिखा और संगीतबद्ध वो गीत उस दिन रिकॉर्ड हुआ, फिर रिलीज हुआ तो उस गाने ने चारों ओर कामयाबी के झंडे गाड़ दिए। रवीन्द्र जैन का वो गीत जो किशोर दा को इतना पसंद आया था कि वो इसे रिकॉर्ड करने को पागल हो रहे थे और उन्होंने उषा खन्ना जी के रिकॉर्डिंग को इसी गीत के लिए कैंसिल कर दिया था। वो गीत था Ghunghru Ki Tarah बजता ही रहा हूं मैं।
Ghunghru Ki Tarah बजता ही रहा हूँ मैं,
फिल्म Chor Machaye shor का ये गीत किशोर दा के सफल गीतों में से एक था
कभी इस पग में भी उस पग में बंधता ही रहा हूँ मैं।
और इस गीत ने उस दौर में इतना शोर मचाया था कि रवीन्द्र जैन जी सफल संगीतकारों में शुमार होने लगे।
कभी टूट गया कभी तोड़ा गया, 100 बार मुझे जोड़ा गया।
किशोर दा ने अपने टॉप 10 गीतों की लिस्ट में भी इस गीत को शामिल किया था। इस फिल्म के लिए किशोर दा ने एक और गीत भी रिकॉर्ड किया था जो सुपरहिट रहा था, Le Jayenge Le Jayenge दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे।
Le Jayenge Le Jayenge दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे।
इस गीत के मुखड़े पर ही बाद में एक फिल्म भी बनी थी, दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे। उस गीत के बाद तो किशोरदा रवीन्द्र जैन जी को इतना मानने लगे कि वो उन्हें गुरुदेव रवींद्र कहकर बुलाने लगे। किशोरदा को फिर रवीन्द्र जैन के संगीत पर इतना भरोसा हो गया कि दोनों का सफर बरसों बरस तक किशोरदा की मौत तक जारी रहा। यानी दोनों की अमर जोड़ी ने लंबे समय तक अपने सुरीले और सजीले गीत संगीत प्रेमियों को सुनाते रहे। किशोरदा और रवीन्द्र जैन जी की जोड़ी के बारे में आपका क्या कहना है, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका दिल से शुक्रिया।
आपको अगर आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और नए किस्से के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।